नमस्कार दोश्टो, स्वागत है आपको मेरी चाल में फिर से एक बार में हूँ आपकी वही अलजली अपनी कलम से दिल से दिल तक की बात करते हो, सीधे सीधे कहकियों नहीं देते, हमसे प्यार करते हो जो यहां आपने सही सुरह हम आज के डिली राजिवल की बात कर रहे हैं सबसे पहले आज के दिन जिनका बज्जे है या फिर मारेज अनुवर्सरी है उनको मेरी दरफ से धेर सारी बधाए हो तो चरिए अब शिरू करते हैं जब तक आप जीत नहीं जाते तब तक किसी को आपकी कहानी में इंट्रेस्ट नहीं होगा तो पहले दुनिया को जीत की दिखाओ अगर महनत आदत बन जाए तो कामिया भी मुकदर बन जाती है इसलिए आप ही महनत को अपनी जिन्दिगी का एक हिस्सा बना लो और ठान लो कि आपको मन्जिल तक पहुँचना ही पहुँचना है मन्जिले भी जिद्धी हैं, रास्ते भी जिद्धी हैं देखती हैं कल क्या होगा, होसले भी तो जिद्धी हैं आज रास्ता बना लिया है, तो कल मन्जिल भी मिल जाएगी हौसलों से भर ये कोशिश एक दिन जरूर रंग लाएगी उडान तो भरना है चाहे कई बार गिरना पड़े सपनों को पूरा करना है चाहे खुद से भी लड़ना पड़े आपको भी गिर कर संभलना है एक बार नहीं बल्कि बार बार जब तक आप अपना सपना पूरा नहीं कर लेते कमिया भले ही हजार हो तुम में लेकिन खुद पर विश्वास रखो कि तुम सबसे बहतर करने का हुरर रखते हो आप सब कुछ कर सकते हो अपने होंसलो को बुलंद रखिएगा बिना मेहनत के कुछ नहीं मिलता दोस्तों कुदरत चिडिया को खाना जरूर देती है लेकिन घौसले में नहीं जो व्यक्ति खुद को कंट्रोल कर सकता है वो जिन्दगी में कुछ भी कर सकता है सबसे पहले में आपको पता दूंखिया जाब के लिए जो है भागिशाले रंग यानिके लखी कलर आज के लिए रेड यानिके लाल कलर रहेगा और जो लखी नंबर है वो नंबर बन रहा है आज के लिए नंबर छे आज परिवार से अचानक कोई खुशी की खबर प्राप्त हो सकती है जिसकी वज़ा से सभी घर के सदस्य मिलकर कोई बड़ा निरने ले सकते है परिवार के साथ मेल जोल बड़ा रहेगा और भाई बहनों के साथ भी रिष्टा ठीक रहने वाला है और इसी की वज़ा से आपको व्यक्तिकत जीवन में भी कुछ फैसले लेने के लिए सहयोग भी मिल सकता है एक दूसरे का इसी तरह आप एक दूसरे के साथ जो है अपने रिष्टिय को लगातर कायम बना कर रखेंगे तो भविश्य में भी आपको सुखद रिजल्ट मिल सकते है इसे के साथ ही आज नए अनुभव जीवन दाई आधार भी बन सकते है इसलिए आज समय का जो है भरपूर मातरा में उपयोग कीजेगा बहुत इच्छा रहेगा किसी पुरानी प्राबलम का भी हल मिलने से बहुत अधिक राहत महसूस हो सकती है आपको स्पेशली जो लोग जॉब करते हैं उनको तो खास करके कुछ रचनात्मक और समाजी का कारों में भी आपका विशेश रुजान नजर आएगा घर के बड़े बजरुगों के मार्ग दर्शन को अपने जीवन में जरा जरूर अपनाईएगा इसे आपको अपने जीवन में काफी इचर रिजल्ट मिल सकते हैं जोकिं बरे कारों से लगातार दूर रहें क्योंकि इनके द्वारा नुकसान होने की सितिया बन रही है किसे पर भी आँखे बन करके विश्वास करना आपको धोका दे सकता है यसलिए जरा आँखे खोल कर विश्वास कीज़े कि अगर करना चाहते हैं तो आज रिष्थेदारों और मित्रों के साथ समन्द मजूर बना कर रखे मीठी मानी से आप हर किसे का दिल जेत सकते हैं और साथ ही में अपने सभाब में परिपक्वता लाना भी आपके लिए बेहत जरूरी रहेगा आज के लिए पैसो की आज आवक बढ़ेगी यानिक इंकम बढ़ेगी आपके कम मेहनत में जादा फल मिल सकते हैं आज ऐसा दिन रहेगा इसलिए काम में फोकस बना कर रखेगा पुष्टैरी प्रॉपर्टी से रिलेटिड विवाद आपके पक्षमी सुलत सकते हैं जिसकी वज़े से भी आपको आर्थिक फायदा मिलने की अशंका बन रही है देखा जाए तो आज घर वालों के बहुत बढ़िया दिन कहा जा सकता है आज कोई इंपॉटेंट न्यूस मिल सकती है मीडिया और संपर्क सुत्र समंदी गति वीडियों में अपना ध्यान जरा जो है विशीश रूप से केदरित कीजेगा और हाँ किसी भी फोन काल को नजर अंदाज मत कीजेगा आज धार्विक और अध्यात्मिक शेत्र में भी आपका विशीश रूप से सहयोग बना रहेगा अगर आज आप अपने इश्च देव की पूजा करते हैं तो आपको बहुत ही उम्दा प्रिणाम देखने को मिल सकते हैं कोई भी इंपॉर्टन प्लानिंग जो है उसको बनाते समय दूसरो क्यों पेक्षा अपने फैसले को ही प्रात्मिक्ता दे यानि कि सबसे पहले आप खुद को और खुद का काम करें बिना बाद पर नराज हो जाने जैसे अपने सभाव पर जरग काबू रखेगा समय के अनुसार अपने सभाव में तबदीली लाईए बदलाव लाना शुरू करें बहुत जरूरी है किसी दोस या रिष्टिदार का अपने वादे से मुकर जाने से आपका जुदल है आज उदास हो जकता है लेकिन ऐसे किसी कई लोगों के लिए होगा जर्द लोगों के लिए समय ठीक ही निज़रा रहा है आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिजनेस और करेड के बारे में तो बिजनेस और करेड कहता है कि आज इस समी जो है विवसाय में बहुत ही ज़ादा महनत और कुछ बदलाव लाने की जरूरत हो है आपको कोई विविसाइक investment करने के लिए भी समय अनकूल है यानि कि अगर आप कोई investment करना चाहते हैं business related कहीं पर तो बहुत ही बढ़िया रहेगा आपके लिए नौकरी में अभी जैसे परिस्थितियां चल रही हैं उनहीं ही स्विकार करना आपके लिए उचित रहेगा तो जो भी जैसा भी चल रहा है उसको चल ले दीजे समी का इंतजार कीजे आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा बैंक और वानिजिक शेत्र के लोग जो हैं उनको पैसो से रिलेटिट पैसा लेते समय जागरुपता रखनी होगी पैसा इधर का उधर हो सकता है जरा ध्यान देने की जरूरत है तो प्लीज हर काम फूल है आपको बहुत ही 100% करके देना चाही करना चाहिए इसके साद याज कारक शेत्र में आप चुहें अपने हिर्मत से अपने विश्वास से कई रुके हुए कामों को पूरा करने में सक्षम भी रहने वाले हैं आज की दिन लेकिन हाँ इस समय मार्केटिंग और अपने प्रोडक्स की जो क्वालिटी है प्लीज उस पर ध्यान जरूर कीजेगा अगर क्वालिटी में कोई दिक्कत आ रही है तो इस क्वालिटी को जो है आपको इंप्रूव करना होगा जरा से गलती जो है आपके लिए मुश्किलें पैदा कर सकते हैं नुकसान ना हो जाए इसलिए क्वालिटी पर ध्यान देना अभी से शुरू कर दीजेगा हिसा में ग्रहों की जो स्थितियां है वो आपके लिए नई संभावनाओं का भी निर्मान कर रही है साथ इमाज आईटिक शेत्र से जो जुड़े हुए लोग है उनके लिए आज का दर लाम दायक रहेगा बलकि जो स्टूरंट से आईटिय से जुड़े हुए उनके लिए भी बहुत सारी उपर्चुनिटीज आ सकते हैं अब आगे बढ़ लेते हैं बात करते हैं लव लाइफ की लललाइफ कहती है कि परिवारिक और व्यवसाईक जीवन में बहतरे आज तालमेल बना रहेगा जिसे जो जहें घर में सुक्षान्तिक भरा महौल बना भी रह सकता है प्रेम सबंदों में भी मर्यादा का ध्यान रखना है और ये बहुत जादा जरूरी है आपके लिए इसके साथ ही नए रिलेशन्शिप्स की शुरुवात भी कई लोग कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया रहेगा ये भी पती-पत्नी घर का वात्तावरन और भी जादा बहतर बनाने की कोशिश करेंगी आज आप घर में कोई मनरंजन अक्टिविटी करें बहुत ही बढ़िया महौल रहेगा साथ ही में पती-पत्नी में आप से सहयोग मधूरता भरा विबहार भी बना रहेगा बच्चों की जो प्रॉब्लम्स है उनमें उनका सहयोग करना आपका अदयत्व है तो उनको उनकी प्रॉब्लम्स को ज़रा समझीए उनको सॉल्ट करने के कोशिश कीजिए ताकि आप ही जान पाएं कि आपके बच्चे कैसे हैं और कैसे काम कर रहे हैं तो ये थे love life और बात करते हैं आगे बढ़ते हैं स्वास्त की और स्वास्त कहता है कि आज सुस्ती ठकान जैसे सितिया कई लोगों को महसूस हो सकती है अपने खान पान पर अराम पर विशेश ध्यान देना होगा कहीं लोगों को आज स्किन से लेलेडिड किसी तरह की इंफेक्शन हो सकती है प्रॉपर रिलाज करवाएगे पारी का प्रियोगा अब जादा मातरा में कीचे टॉक्सिंस बहाँ निकलने से भी आपकी जो स्किन डिसीजिस हैं वो कम होती निज़राएंगे दिन चरिया और खान पान को जरा बालंस ड़र रखिए वर्तमान वातावरन की वज़े से लापरवाही पिल्कुल भी मत बढ़तेगा तो चलिए अब अन्त में बात कर लेते हैं आज के विशेश उपाय के बारे में तो विशेश उपाय आज आपके लिए बारे में कहता है कि आज भगवान गनेजी को मोटी भूंदी के आप पांच लड़ू जरूर चड़ाईएगा यसे के साथ ही आज आज आप अगर ससंग सुनते हैं और अपने खामियों को पता चलता है आपको ससंग सुनने से इसको दूर करने के कोशिश कजिए आप अगर आप नेक इंसान बन जाते हैं तो भगवान की प्रिशन्टा तो मिलेगी ही आपको हर और से चो है सुक शान्ती मिलती नजर आएगी भगवान की ग्रिपा आप पर हमेशा बनी रहेगी तो दोस्त अगर आपको वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक करें शियर करें और उमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा धन्यवाद